My dear, I am Kalyan, motivational speaker and business coach, आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। My dear, अगर आप एक Business owner हैं या फिर आप किसी भी प्रकार से Business में इन्वॉल्व हैं तो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। अगर आपके पास समय है तो इस वीडियो को अभी देखिए और अगर समय नहीं है तो बाद के लिए सेव कर लीजिए, बाद में आराम से देखिएगा। और अगर आप किसी भी प्रकार से Business में इन्वॉल्व नहीं है तो अपना टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, जाके कुछ इंफोटेनमेंट या एंटरटेनमेंट की कुछ वीडियोस या रील्स वगैरह आप देख सकते हैं। मीन्स अगर आप Business को लेकर सीरियस है, आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं, आप ढेर सारा पैसा अपने Business में कमाना चाहते हैं, तो my dear इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अंत तक बने रहिए पूरे फोकस के साथ। My dear देखिए, आप Business में मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप Business में इसलिए अगर आए हो कि मुझे ढेर सारा पैसा कमाना है, मुझे जीवन में कुछ बड़ा करना है, मुझे बहुत सारा पैसा, मुझे अच्छी सी luxury life style, 5 star 7 star hotel में रहना, खाना पीना, ये सब चाहिए, तो my dear ये Business आपके लिए नहीं है। देखिए, Business का मतलब क्या होता है? Business का मतलब होता है लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करना। अगर आप इस इंटेंशन के साथ Business में हो तो my dear जो आप Business कर रहे हो इस इंटेंशन के साथ, बस इसका मतलब यही है कि आप राइट प्लेस पर राइट काम कर रहे हैं, मतलब एक अच्छा काम आप कर रहे हैं जिसमें आप आने वाले टाइम पर ढेर सारा पैसा भी कमा सकते हैं और ढेर सारी सक्सेस आपकी ओर आकर्षित हो रही है। तो my dear, बात यहां पर समझने की जरूरत यह है कि देखिए, आप अगर कुछ बहुत बड़ा करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके लिए जो जरूरी है वो क्या है। सबसे पहले अपने आप से एक क्वेश्चन पूछिए, what do you want? आप क्या चाहते हो? और आप जो चाहते हो करना उसको बना लो अपना गोल। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट क्या है? पॉइंट है हमारा define a clear goal. My dear, आप सबसे पहले अपने लाइफ में जो आज आप कर रहे हो उसमें एक क्लियर गोल आप डिफाइन करिए कि बस मुझे ये करना है, सबसे पहले मुझे ये करना है। तो आपका एक Business है, Business में आप लोगों की सेवा करना चाहते हो, लोगों की हेल्प कर रहे हो, लोगों को ग्रो करने में हेल्प कर रहे हो, या फिर जो भी काम आप कर रहे हो उसमें आप एक क्लियर गोल आइडेंटिफाई कीजिए, क्लियर गोल डिफाइन कीजिए कि बस मुझे यही चाहिए, बस मुझे यही करना है, बस इसके रास्ते क्या होने चाहिए, उसके लिए अब मुझे काम करना है। My dear, अगर ये आपने कर लिया, अब आपको दूसरा स्टेप आना है। दूसरा स्टेप लेना है क्या? Establish a clear plan. देखिए, अभी आपके पास एक गोल है कि आपको ये करना है, उसके बाद अब क्या चाहिए आपको? एक क्लियर प्लान आपको चाहिए। कैसे बनाएंगे आप प्लान? देखिए, आपके सेक्टर में जहां पर आप काम कर रहे हो, जिस Business में आप हो, वहां पर कई सारे लोग ऑलरेडी आपके Business में टॉप पर होंगे। My dear, उनके काम के पैटर्न को आप अच्छे से रीड करिए, अच्छे से उनके काम के पैटर्न पर रिसर्च कीजिए और देखिए कि वो किस स्ट्रेटजी को यूज करके अपने Business को स्टैब्लिश किया है। फिर उसी अकॉर्डिंग जब आप कई लोगों को जो आपके Business में अच्छा कर रहे हैं उन पर रिसर्च करोगे, उनको काम के पैटर्न को समझोगे, तब आपको समझ में आ जाएगा कि जो आप अचीव करना चाहते हो, जो आपका क्लियर गोल है, उसको आप कैसे अचीव करें, उस पर कैसे आप प्लान डिजाइन करें, कौन-कौन सी स्ट्रेटजी आप उसमें लगाएं जिससे आप बेहतर कर सकें और अपने प्लान को एग्जीक्यूट कर सकें। तो my dear, establish a clear plan. उसके बाद आपको क्या करना है, अब आपको तीसरा स्टेप लेना है। तीसरा स्टेप क्या है? Strength your self confidence. देखिए, ये सारी चीजों को करने के लिए, आप एक बेहतर बिजनेसमैन बनने के लिए, एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने के लिए आपके अंदर क्या होना चाहिए? सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए।
कि मैं कर सकता हूं। हर एक चीज को आप कर सकते हैं आपके Business के अंदर, जो दूसरे कर पा रहे हैं वो भी आप कर सकते हो। हर एक चीज को बेहतर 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 आप कर सकते हो, पहले ये आप मान लीजिए। देखिए, जितने भी सक्सेसफुल पीपल होते हैं उन सब के अंदर एक चीज कॉमन होती है, वो है अपने सेक्टर को लेकर सेल्फ कॉन्फिडेंस कि ये मैं बहुत ही बेहतर कर सकता हूं, इवन मुझसे बेहतर मेरे काम को कोई नहीं कर सकता है। पहले ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए, तभी आप अपने काम में बेहतर होंगे my dear. तो पहले आप एक अपने हथियार बनाइए, स्ट्रेंथ बनाइए अपना मजबूती के साथ, सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ आप Business में स्टैब्लिश कीजिए, अपने आप को खड़ा कीजिए, अपने आप को बिल्ड कीजिए my dear. अब आपको फोर्थ काम क्या करना है my dear, build powerful habits. देखिए, आपके जो गोल आपने सेट किया है, आपके Business के अंदर जो गोल आपने सेट किया है उसमें कई सारे वर्क आपको करने पड़ते हैं। लेकिन my dear, अगर एक काम आप कर लीजिए कि जो वर्क आपको करना पड़ता है अपने Business के अंदर उसको आप अपनी हैबिट बना लीजिए my dear, आपका स्पीड टेन टाइम इंक्रीज हो जाएगा। अब आपको क्या करना है my dear, evaluate your time. देखिए, एक दिन में आपको बहुत कुछ करना पड़ता है अपने Business के अंदर, लेकिन कई बार आपका ढेर सारा टाइम वेस्ट होता है। क्यों? क्योंकि अपने टाइम को आप इवैल्यूएट नहीं करते हो। इवैल्यूएट करने का मतलब यह है अपने टाइम को देखना कि आपका टाइम कहां पर कितना लग रहा है, जो टाइम आपका वेस्ट हो रहा है उसको कैसे प्रोडक्टिव यूज करना। तो my dear, जब आप अपने टाइम को इवैल्यूएट करेंगे तब आपको पता चलेगा आपका टाइम कितना कहां पर लग रहा है और कितना टाइम आपका वेस्ट हो रहा है। तो आपका जो टाइम वेस्ट हो रहा है उसको प्रोडक्टिव यूज करना स्टार्ट कर दीजिए, तभी my dear आप अपने गोल को जल्दी अचीव कर पाएंगे। अब आपको क्या करना है my dear, next step में start with small steps. My dear, कभी आप क्या करते हो कभी-कभी कि आप बना लेते हो कि भाई मुझे बड़े-बड़े एक्शंस लेने हैं, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत बड़ी होती है अपने गोल को लेकर। आपके जीवन में कभी-कभी आप इतने बड़े-बड़े गोल ले लेते हो और आपको लगता है इसकी शुरुआत भी मैं बड़े से करूंगा, एकदम ग्रैंड लॉन्चिंग, ये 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 ये। लेकिन my dear, आपका वो प्लानिंग सिर्फ प्लानिंग रह जाता है। देखिए, इस दुनिया में अगर आपको अरबों मील की यात्रा तय करनी है तो उसकी शुरुआत आपके पहले स्टेप से होती है। तो my dear, जब भी आप कोई प्लान डिजाइन कीजिए कि मुझे ये करना है अपने Business के अंदर, इस प्लान को एग्जीक्यूट करना है, तो आपके पास रिसोर्सेज हो ना हो डजंट मैटर, लेकिन आप शुरुआत जरूर आज जैसे प्लान आपने बनाया उसको कल से आप स्टार्ट कर दीजिए। तो my dear, अब आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, होल्ड your accountability. Accountability का मतलब होता है जवाबदेही। देखिए, जब आपके पास आसपास कई सारे लोग होते हैं, आपके पास काम करने के लिए कई सारे लोग होते हैं, तो आप क्या करते हो, आपको लगता है कि इसकी जवाबदेही तो साहब की है, इसकी जवाबदेही तो दूसरे की है। लेकिन my dear, जब तक आप अकाउंटेबिलिटी को खुद होल्ड नहीं करोगे, जब तक हर एक चीजों की जिम्मेदारी खुद नहीं लोगे, तब तक मुझे नहीं लगता है कि आप जीवन में कभी सफल हो सकते हैं। क्योंकि जब तक आप अकाउंटेबिलिटी लोगे नहीं, तब तक आप अपने अंदर इंप्रोवाइजेशन करोगे नहीं, और जब तक आप अपने आप को इंप्रोवाइज नहीं करोगे, आपका सफल होना शायद असंभव हो जाएगा। My dear, improvisation important है आपके लिए, आपकी सक्सेस के लिए, तो उसके लिए आपको अकाउंटेबिलिटी लेना पड़ेगा, होल्ड करना पड़ेगा। अब आपको क्या करना है my dear, most important, consistency is key of success. My dear, अगर मैं आपसे कहूं कि आपको एक पहाड़ पर, आपको एक एवरेस्ट पर एक बड़ा सा स्टोन, बड़ा सा पत्थर आपको चढ़ाना है। एक गोल पत्थर है, उसको धक्का देकर आपको चढ़ाना है। My dear, आप उसको चढ़ाने के लिए धक्का देना स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए दो चीजें आपके लिए चाहिए। क्या? सबसे पहला डिसिप्लिन और दूसरा कंसिस्टेंसी। अगर आपने लगातार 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 उस पर फोर्स नहीं लगाया, क्योंकि वो ऊंचाई पर चढ़ रहा है, तो आपके साथ क्या होगा पता है? अगर आप जरा भी चूके अपनी तरफ से फोर्स लगाने में, तो वो बड़ा सा स्टोन, बड़ा सा पत्थर आपको कुचल कर निकल जाएगा और आप कभी भी उसको नहीं चढ़ा पाएंगे। इसके लिए कंसिस्टेंसी जरूरी है। My dear, similarly अगर आप अपने आप को ऊपर उठाना चाहते हो, इस दुनिया में आप अपने आप को ऊपर उठाना चाहते हो, या फिर आपके बिजनेस के अंदर जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनसे ऊपर उठना चाहते हो, तो my dear आपको क्या करना पड़ेगा? कंसिस्टेंसी के साथ काम करना पड़ेगा। और आज मैं सीना ठोक के आपसे कह पा रहा हूं कि कंसिस्टेंसी के साथ काम कीजिए। क्यों कह पा रहा हूं? क्योंकि my dear आप देख पा रहे हैं कि लगभग पांच महीने होने वाले हैं, लगातार नौ बजे हम आपको डेली एक वीडियो प्रोवाइड करते हैं फुल कंसिस्टेंसी के साथ। और मेरा मानना है कि अगर मैं टाई नहीं पहनता हूं तो मैं नहीं कह सकता हूं कि आपसे कि टाई पहनिए। मैं ढेर सारी जितनी भी मेरी आइडियोलॉजी है, जो कुछ मैं आपसे कहता हूं वो मैं पहले खुद ट्रायल करता हूं, खुद उसको इंप्लीमेंट करता हूं, then आपसे कहता हूं। तो my dear, आपके जीवन में कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट है और आपको आज से कंसिस्टेंट रहने का संकल्प लेना पड़ेगा हमारे साथ। तो my dear, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आप एक जबरदस्त बिजनेस खड़ा करना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल पर बने रहिए, क्योंकि हम लगातार आपके लिए नॉलेजेबल एंड motivationalvideo आपको देते रहेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी आपके बिजनेस को ग्रो करने में। तो इसी के साथ प्यार से धन्यवाद, चलते हैं। याद रखना कि डेली रात नौ बजे भूलिएगा मत देखना, only on Kalyan Success World on YouTube.